Hello everyone, welcome to Raj IAS. I am Ankit Kaushal. Hopefully आप अपने घर में सब अच्छे होंगे। तो गाइज अच्छे रहिए, ध्यान रखिए अपना। एंड गाइज आज हम डिस्कस करेंगे Current Affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही important topic, real freedom fighter of RRR movie. Hopefully आपने ये मूवी देखी होगी, नहीं तो आपने इस मूवी का जो सॉन्ग है जिसको अभी रिसेंटली ऑस्कर मिला है वो सॉन्ग जरूर देखा होगा, नातू नातू। और ये जो सॉन्ग है ये शूट करा गया था यूक्रेन में। यूक्रेन के जो करंट प्रेसिडेंट है जेलेंस्की, उनका रेजिडेंट हाउस आप इस सॉन्ग के बैकग्राउंड में देख रहे हैं। अब देखिए इस सॉन्ग को ऑस्कर के साथ साथ गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी मिला था। हालांकि ये टॉपिक नहीं है आज का हमारा, हम बात करेंगे जो मूवी में दर्शाए गए थे freedomfighters उनके बारे में। अब देखिए यहाँ पर जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड और ऑस्कर अवार्ड है, थोड़ा सा मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ। जो ऑस्कर अवार्ड होता है वो सिर्फ और सिर्फ फिल्म के कंटेक्स्ट में दिया जाता है, और जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड है ये टीवी सीरियल्स एंड फिल्म दोनों के कंटेक्स्ट में दिया जाता है। अब यहाँ पर जो freedomfighters हमें दिखाए गए हैं मूवी में, Alluri Sitarama Raju एंड Komaram Bheem. अब मूवी में तो ये दोनों जो करेक्टर हैं वो आपको एक साथ देखने को मिले होंगे, लेकिन रियल लाइफ में अगर हम बात करें जो इनका टाइमिंग है वो अलग-अलग है। और आज हम काफ़ी डिटेल में इस सेशन में दोनों freedomfighters को कवर करेंगे। इनका क्या योगदान था इंडियन नेशनल मूवमेंट में, हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और प्रीलिम्स में और मेंस में दोनों में क्वेश्चन बन सकता है इन फ्रीडम फाइटर के कंटेक्स्ट में। अच्छा, ऑस्कर अवार्ड अभी रिसेंटली एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट मूवी को भी मिला है और मूवी का नाम है the elephant whisperer. अब इस मूवी को डायरेक्ट करा है कार्तिक गोंसाल्वेस ने, प्रो-, प्रोड्यूसर हैं इस मूवी के गुनीत मोंगा। और अगर आपने मूवी देखी होगी तो मूवी में जो एक्टर हैं उनका मूवी में नाम है बोमन एंड उनकी जो, अ, वाइफ है, मतलब जो एक्ट्रेस हैं, उनका नाम है बेली। और काफ़ी अच्छी मूवी यहाँ पर हमें देखने को मिली है। मतलब एक बेबी एलिफेंट को ये किस तरह से उसकी केयर करते हैं। अगर आपने मूवी देखी है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर कनेक्ट कर रहे होंगे। अ, अगर आपने नहीं देखी है तो नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है, बहुत ही अच्छी मूवी है, इसको आप देखिएगा। अ, और यहाँ पर RRR मूवी को डायरेक्ट करा था एस एस राजामौली ने। अच्छा, मेरे अब दो क्वेश्चन है आपसे। आपने मुझे बताना है कि इस सॉन्ग के कोरियोग्राफर कौन थे और साथ-साथ ये जो मूवी है शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री मूवी, ये कहाँ पर शूट करी गई थी। ये दोनों क्वेश्चन मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और सेशन स्टार्ट करने से पहले आज का जो हमारा मेन क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं। With reference to the Manyam rebellion, consider the following statement are incorrect. अब देखिए ध्यान से आपने समझना है, मैं यहाँ पर आपसे पूछ रहा हूँ इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। तीन स्टेटमेंट हमारे पास गिवन है। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कहती है, it followed the dictum of no religion no god no caste. Second statement है it relied on the total rejection of Hinduism. And third statement है Rampa rebellion was led by Alluri Sitaraman Raju. और आपने इन तीनों स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना है और मुझे बताना है कि इन तीनों में से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। फर्स्ट इनकरेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, या फिर फर्स्ट एंड सेकंड दोनों इनकरेक्ट हैं, या फिर इनमें से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है।
अच्छा, अब देखिए यहाँ पर Alluri Sitarama Raju और इनके द्वारा एक जो ट्राइबल मूवमेंट हमें देखने को मिला था या ट्राइबल रिवोल्ट हमें देखने को मिला था। अब हमारे इंडिया में बहुत सारे peasant revolt, tribal uprising movement हमें देखने को मिले हैं। इसके पीछे का रीज़न क्या है, थोड़ा सा हम ये यहाँ पर समझ लेते हैं। तो देखिए ब्रिटिशर्स के द्वारा जो पॉलिसीज़ लाई जा रही थी, लैंड रेवेन्यू पॉलिसीज़, अगर आपने डेफिनेटली मॉडर्न history में पढ़ी होंगी, परमानेंट सेटलमेंट, रैयतवारी सेटलमेंट, महालवारी सेटलमेंट, तो ये जो पॉलिसीज़ थी इनके कंटेक्स्ट में जो पीजेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयट करा जा रहा था। या तो ब्रिटिशर्स डायरेक्टली एक्सप्लॉयट कर रहे थे या फिर ब्रिटिशर्स के द्वारा जो मिडल मैन होते थे, मतलब जो ब्रिटिशर्स के लॉयल होते थे ज़मींदार्स, वो काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयट करते थे पीजेंट्स को, और पीजेंट्स को उनकी जो लैंड है उनसे एविक्ट कर दिया जाता था, मतलब उनको वहाँ से भगा दिया जाता था और उन पे काफ़ी ज़्यादा टैक्स लगा दिया जाता था। अब इतना ज़्यादा टैक्स था कि वो टैक्स तो नहीं चुका पाते थे और उस टैक्स को चुकाने के लिए वो पीजेंट क्या करते थे, ज़मींदार से लोन ले लेते थे। अब वो लोन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट पे दिया जाता था और जिसके चलते हुए जो पीजेंट्स हैं वो प्रिंसिपल अमाउंट तो कभी चुका ही नहीं पाते थे, इवन इंटरेस्ट ही देते देते रह जाते थे। तो इसके चलते हुए जो एक्सप्लॉयटेशन हमें देखने को मिल रहा था और इसी वजह से यहाँ पर बहुत सारे रिवोल्ट देखने को मिले और दो रिवोल्ट आज हम इस सेशन में कवर भी करेंगे। अब देखिए Alluri Sitarama Raju, इनके बारे में पढ़ लेते हैं। He was born in Andhra Pradesh, जो करंट आंध्र प्रदेश वाला रीजन है, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था 1897 में या फिर 1898 में। अब यहाँ पर ये जो दो ईयर लिखे गए हैं इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना। मोस्ट एक्सेप्टेबल जो ईयर है वो है 1897। और यहाँ पर आपको याद रखना है कि बहुत ही कम एज में ये संन्यासी बन जाते हैं। अब देखिए एक स्टोरी है, किस हद तक सही है इसमें तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन जस्ट एक स्टोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि जो Alluri Sitarama Raju है इनको बहुत ही छोटी एज में प्यार हो जाता है और ऐसा कहा जाता है वो प्यार इनको नहीं मिल पाता और उसके बाद ये सन्यासी बन जाते हैं। ये जो नेम आप देख रहे हैं यहाँ पर सीता, ये भी बेसिकली उसी के बाद इन्होंने लगाया था। अब ये जैसे कि मैंने आपको बताया स्टोरी है, इसमें आपने नहीं जाना है, हम मेन जो यहाँ पर फैक्ट्स हैं उनको कवर करेंगे। तो देखिए जो Alluri Sitarama Raju हैं ये सन्यासी बन जाते हैं 18 साल की एज में और इनका जो ओरा था वो बहुत कमाल का था क्योंकि इन्होंने काफ़ी तपस्या करी थी, इनको काफ़ी नॉलेज थी एस्ट्रोलॉजी की, मेडिसिन की and his ability to tame wild animals, और इनसे बहुत ज़्यादा लोग प्रभावित होते थे। और इसी वजह से जो उस समय वहाँ पर, मतलब जहाँ पर ये रहते थे, जो ट्राइबल लोग हैं वो ब्रिटिशर्स से बहुत ज़्यादा परेशान थे। जैसे कि मैंने आपको बताया ना, ब्रिटिशर्स काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे थे ट्राइबल लोगों को। अब इसके चलते हुए जो ट्राइबल पीपल हैं और हिली पीपल हैं उनके ये लीडर बन जाते हैं और लीडर बनते ही ब्रिटिशर्स के खिलाफ ये जंग का ऐलान कर देते हैं। अब जो यहाँ पर रीज़न है ये आपको पता होना चाहिए। देखिए गंजम, विशाखापट्टनम एंड गोदावरी वाला रीजन, और वहाँ पर ये ब्रिटिशर्स के एंगेज में गुरीला टेक्निक के थ्रू वार करते थे। अब गुरीला टेक्निक तो बहुत ही फेमस है, महाराणा प्रताप ने भी गुरीला टेक्निक से बहुत सारे वार लड़े थे, है ना। हल्दी घाटी का युद्ध आपको याद आ रहा होगा, और उसके बाद गुरीला टेक्निक से महाराणा प्रताप ने अकबर की सेना को काफ़ी परेशान किया था। उसके बाद देखिए एरिया आपको पता होना चाहिए, जिस एरिया की हम बात कर रहे हैं ये एरिया है यहाँ पर जिसकी हम बात कर रहे हैं। उसके बाद जो Alluri Sitarama Raju हैं और ये जो बेसिकली ट्राइबल पीपल हैं ये किस तरह से एक्सप्लॉइट हुए थे, थोड़ा सा हम यहाँ पर बैकग्राउंड जान लेते हैं। तो देखिए ब्रिटिशर्स के द्वारा जैसे मैंने आपको बताया था कि जो न्यू पॉलिसीज़ लाई जा रही थी, लैंड रिफॉर्म्स करे जा रहे थे, और पॉलिसीज़ क्यों करी जा रही थी, ब्रिटिशर्स मेनली चाहते थे कि जो फॉरेस्ट वाला लैंड है ये हमारे पास आ जाए और हम एक तरह से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन करें, या फिर यहाँ पर हम अपने हिसाब से एग्रीकल्चर करें, इंडिगो की खेती करवाएं या फिर टी की प्लांटेशन करवाएं या फिर कॉफ़ी की यहाँ पर प्लांटेशन करवाएं। अब हुआ क्या, मद्रास फॉरेस्ट एक्ट 1882 जो जैसे ही पास होता है उसके बाद ब्रिटिशर्स ने जो ट्राइबल पीपल वहाँ पर रह रहे थे उनको उस एरिया से बैन कर दिया। ना तो वहाँ पर ये अपनी शिफ्टिंग कल्टीवेशन कर सकते हैं। अब देखिए आंध्र प्रदेश में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को कहा जाता है पोडू, ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है। और साथ साथ जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस था सच एज रूट्स, लीव्स या फिर ऐसे समझ लो लकड़ी, ये भी ये अपने साथ नहीं लेकर जा सकते। और साथ साथ इनको फोर्सफुली ब्रिटिशर्स लेबर वर्क करवाते थे। अब ब्रिटिशर्स के जो लॉयल थे वो कौन थे, जमींदार्स। अब आंध्र प्रदेश में जमींदार्स को कहा जाता है मुथादार्स। अब मुथादार्स भी इनको काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे थे। अब इसके चलते हुए यहाँ पर जो ट्राइबल लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉइट हो चुके थे। और एक टाइम में जब उनको अपना लीडर मिला Alluri Sitarama Raju, और फिर यहाँ पर हमें रिवोल्ट देखने को मिले। उससे पहले हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन के जो बेसिकली लोकल नेम है इंडिया में, मतलब अलग अलग रीजन में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को अलग अलग नेम से जाना जाता है, वो हम देख लेते हैं। तो देखिए जूम कल्टीवेशन काफ़ी फेमस है, हम लोग सुनते भी हैं northern eastern India state में, एंड वीवर एंड दहिया ये मध्य प्रदेश वाले रीजन में आपको देखने को मिलेगा। Deepa Bastar district of Madhya Pradesh, Jara and Airka southern state में, and Batra southern eastern Rajasthan में, पोडू आंध्र प्रदेश में जैसे कि हमने डिस्कस भी किया था, Kumari hilly region of the Western Ghat of Kerala में, एंड कमन एंड विंगा और धावी ये उड़ीसा वाले रीजन में। तो ये नेम भी आपको पता होने चाहिए, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। देखिए UPSC आपको बहुत ही घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछता है। अगर मान लो कि आपसे इसी आर्टिकल के ऊपर क्वेश्चन आ गया और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आंध्र प्रदेश में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को पोडू कहा जाता है, तो आपसे अदर स्टेट्स के जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन के नेम है वो भी पूछे जा सकते हैं।
अभी हम टॉपिक पर आते हैं। एंटी गवर्नमेंट सेंटीमेंट तो हमें यहाँ पर देखने को मिल ही रहा था और इसके चलते हुए ब्रिटिशर्स के एंगेज में एक आर्मी खड़ी हो जाती है और आर्मी को लीड कर रहे होते हैं Alluri Sitarama Raju. Alluri Sitarama Raju अपना जो ट्रेडिशन वे है उसी को ही फॉलो करते हैं, आर्चरी को, ठीक है जी। तो यहाँ पर आप देख ही रहे हैं और इसी को फॉलो करते हुए बहुत सारे पुलिस स्टेशन लूटे जाते हैं, मतलब जो वहाँ पर वेपन्स हैं वो लूट लूटे जाते हैं इनके द्वारा और इनके आर्मी के द्वारा। और कौन-कौन से पुलिस स्टेशन यहाँ पर लूटे जाते हैं वो हम देख लेते हैं। अनावरम, आदाती गाला, चिंतापाले, दमना पाली एंड कृष्णा देवी पेटा, यहीं पे इनकी डेथ हुई थी कृष्णा देवी पेटा में। और रामपा, उसके बाद राजा वोमा नांगी, वोमा मांगी एंड उसके बाद नरसीपट्टनम। होपफुली मैं इन सब के नाम से ही ले रहा हूँ, एक बार प्लीज़ आप गूगल भी कर लेना। थोड़ा सा यहाँ पर इनके नेम लेना कठिन है मेरे लिए, बट एक बार आप इनको गूगल कर लेना और यहाँ पर आप अच्छे से इनको देख भी लेना। और ये सारे के सारे जो रीज़न है, जो पुलिस स्टेशन है, ये कौन से रीजन में हमें देखने को मिलते हैं? गोदावरी रीजन में। उसके बाद देखिए जो Alluri Sitarama Raju हैं, ये ब्रिटिशर्स की नाक में दम कर देते हैं। दो साल तक ब्रिटिशर्स बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और ये रिवोल्ट शांत करने के लिए ब्रिटिशर्स अपना 40 लाख रुपए खर्च कर देते हैं और एक रिवार्ड भी रखते हैं दस हज़ार का, जो भी Alluri Sitarama Raju को पकड़ के लाएगा उसको दस हज़ार का इनाम दिया जाएगा। अब उस समय दस हज़ार और आज का दस हज़ार, आप भी देख ही रहे हैं कि उस समय के दस हज़ार लगभग आज के दस लाख के बराबर होंगे, तो काफ़ी अच्छा खासा इनाम रखा गया था इनके ऊपर। फाइनली ये ब्रिटिशर्स की पकड़ में आ जाते हैं 1924 में मई में, और इनको पेड़ से बांधकर गोली मार दी जाती है और ये फाइनली शहीद हो जाते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि कब ये शहीद हुए, 1924। हमारे लिए तो शहीद हुए थे और इनको हीरो ऑफ जंगल कहा जाता है, और या फिर आप यहाँ पर मन्यम वीरुडु, इन इस नाम से भी इनको जान सकते हैं। अब यहाँ पर जो फैक्ट्स हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। हमारे भारत में इसी समय नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट भी चल रहा था। Rampa rebellion coincide with Mahatma Gandhi non cooperation movement. Non cooperation movement कब स्टार्ट हुआ था? सितंबर 1920 में। क्यों हुआ था? रोलेट एक्ट जैसी ब्रिटिशर्स पास कर देते हैं और रोलेट एक्ट के एंगेस्ट में जब अमृतसर में लोग जमा होते हैं तो वहाँ पर अमृतसर में जलियांवाला बाग मास्कर हमें देखने को मिलता है तेरह अप्रैल को। तो उसके चलते हुए बाद में Mahatma Gandhi ji non cooperation movement start करते हैं। अच्छा खासा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में रिस्पॉन्स मिलता है, लेकिन आपको पता ही है गांधी जी फेवर में नहीं थे वायलेंस के, और इसी के चलते हुए जैसी चोरा चोरी इंसिडेंट होता है Gandhi ji non cooperation movement वापस ले लेते हैं। हालांकि ये हमारा टॉपिक नहीं है, जस्ट आपको फैक्ट पता होना चाहिए और आपको रिलेट करना है इंडियन नेशनल मूवमेंट। एक टाइम पर इंडिया में मान लो कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के साथ साथ और कहीं पर मूवमेंट हो रहा है तो आपको वहाँ पर रिलेट करना होगा, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया UPSC घुमा फिरा के क्वेश्चन तो पूछता ही पूछता है। अब देखिए यहाँ पर जो Alluri Sitarama Raju हैं वो गांधी जी से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। गांधी जी हमेशा जो लोग हैं उनको प्रोत्साहित करते रहते थे कि आप खादी पहनिए, और साथ साथ गांधी जी कहते थे कि आप जो अल्कोहल ड्रिंकिंग है उसको कंज्यूम मत कीजिए, या फिर जो भी इंटॉक्सिकेंट कंटेंट है उसको कंज्यूम मत कीजिए। इससे बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। लेकिन गांधी जी का जो ये नॉन वायलेंस वाला जो फैक्टर था उसको लेकर यहाँ पर Alluri Sitarama Raju जी क्या कहते थे, liberated, liberated only by the use of force, not non violence. मतलब हमें यहाँ पर नॉन वायलेंस से आज़ादी नहीं मिलेगी, हमें यहाँ पर ब्रिटिशर्स को ब्रिटिशर्स की भाषा में ही जवाब देना होगा। तो होपफुली आपको यहाँ क्लियर हो गया होगा। और उसके साथ साथ आपको यहाँ पर याद रखना है, इंडियन पोस्टल डिपार्टमेंट ने ऑनर किया था 1986 में, एक स्टैम्प रिलीज़ करी थी, आपने फर्स्ट स्लाइड में देखा होगा। और उसके बाद 1974 में तेलुगु फिल्म बनी थी Alluri Sitarama Raju, काफ़ी अच्छे से इनके करेक्टर को दिखाया गया था इस मूवी में। और इस मूवी में जो एक्टर हैं उनका नाम है कृष्णा। हालांकि ये पूछा नहीं जाता, जस्ट फॉर नॉलेज आपको पता होना चाहिए। और इन मई 2022 प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अनवील किया था 30 फुट टाल ब्रॉन्ज स्टैचू। ये क्वेश्चन बन सकता है। अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपने यहाँ पर याद रखना है। और हमारे देश के जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने ये जो स्टैचू यहाँ पर अनवील करा था Alluri Sitarama Raju का, कहाँ पर किया था? भीमावरम में। और ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में ही। और क्यों किया था? अब Alluri Sitarama Raju जी की वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्टैचू यहाँ पर अनवील करा जा रहा है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। और यहाँ पर ये हैं आंध्र प्रदेश के सीएम वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अब उसके बाद हम डिस्कस करेंगे Komaram Bheem के बारे में। तो होपफुली आपको Alluri Sitarama Raju जी के बारे में जो हमने डिस्कशन करी है वो आपको समझ में आ गई होगी और आपने सभी फैक्ट्स को याद रखना है। उसके बाद देखिए Komaram Bheem जो है इनका जन्म हुआ था गोंड ट्राइबल एरिया में, और ये कहाँ पर है? संकेपल्ली विलेज इन Komaram Bheem, इन्हीं के नाम से इस डिस्ट्रिक्ट का नाम अब कर दिया गया है। और याद रखना जो Alluri Sitarama Raju हैं इनके नाम पर भी एक डिस्ट्रिक्ट है। होपफुली आप यहाँ पर ये जो एरिया है इससे फैमिलियर होंगे, हमने यहाँ पर मैप में देखा भी था। एक बार मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। ये एरिया यहाँ पर कुछ डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर विशाखापट्टनम से लिए गए हैं, कुछ डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर ईस्टर्न गोदावरी से लिए गए हैं, लिए गए हैं। और फिर यहाँ पर नाम किया गया एक डिस्ट्रिक्ट का जिसका नाम है Alluri Sitarama Raju, या इसको हम अल्लूरी डिस्ट्रिक्ट के नाम से भी जानते हैं। चलिए उसके बाद हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे नेक्स्ट हमारे फ्रीडम फाइटर Komaram Bheem के बारे में। अब Komaram Bheem का जैसे मैंने आपको बताया जन्म हुआ था गोंड ट्राइबल कम्युनिटी में, संकेपल्ली विलेज इन Komaram Bheem डिस्ट्रिक्ट, और जिसका जो नेम है डिस्ट्रिक्ट का वो 2016 से ही रखा गया है। अब देखिए यहाँ पर कहा जाता है कि जब ये बहुत छोटे थे तो इनके फादर की डेथ हो गई थी, मतलब जो वहाँ के जगीरदार थे इन्होंने इनके फादर को मार दिया था और इनकी जो लैंड है वो कैप्चर कर ली थी। और इसके चलते हुए जो Komaram Bheem है, इन्होंने जगीरदार को मारकर और वहाँ से भाग गए। और भागने के बाद इन्होंने पाँच साल अपने असम में एज अ लेबर वर्क किया, मतलब कॉफ़ी एंड टी प्लांटेशन में। और ये अनपढ़ थे, लेकिन इन्होंने उस समय खुद से बहुत सारी लैंग्वेजेस सीखी। अब देखिए उस समय ऐसा गूगल भी नहीं होता था, लेकिन बहुत सारी लैंग्वेज इन्होंने खुद से सीखी। अब आप समझ सकते हैं कि कितने ज़्यादा टैलेंटेड थे ये। और उस समय अगर हम देखें जो जो आंध्र प्रदेश वाला एरिया है, ये निज़ाम के अंडर आता था और निज़ाम की जो पॉलिसीज़ थी वो कहीं हद तक एक्सप्लॉइट कर रही थी पीजेंट्स को। अब निज़ाम के द्वारा कुछ ऐसे अनयूजुअल से टैक्स लगाए जा रहे थे जो हम डिस्कस भी करेंगे, बम्बरम एंड दूपा पेट्टी। अब ये जो टैक्स हैं ये किस कंटेक्स्ट में लगाए जा रहे हैं आप खुद ही देख सकते हैं। Grazing cattle and collecting firewood for cooking. तो इस कंटेक्स्ट में ये जो टैक्स लगाए जा रहे थे उसी वजह से जो यहाँ पर लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा निज़ाम से परेशान थे। एक तरह से निज़ाम के द्वारा जो एक्सप्लॉयटेशन यहाँ पर देखने को मिली थी तो लोगों के मन में बहुत ज़्यादा गुस्सा था। और इसी गुस्से को देखते हुए Komaram Bheem ने एक आर्मी अपनी यहाँ पर खड़ी करी और इस आर्मी ने भी सेम यहाँ पर जो हम Alluri Sitarama Raju के केस में देख रहे थे कि ब्रिटिशर्स की नाक में दम कर दिया था और ब्रिटिशर्स के साथ साथ जो लॉयल थे ब्रिटिशर्स के निज़ाम, उनको काफ़ी ज़्यादा परेशान किया था। और इनका एक स्लोगन है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जल जंगल ज़मीन, ये ट्राइबल लोगों की है, ये किसी ब्रिटिशर्स या किसी और अन्य लोगों की नहीं है। तो ये जो स्लोगन है, ये जो मैसेज है, काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ था उस समय, water forest land among tribal people. और देखिए यहाँ पर हुआ क्या, तीन सौ तीन सौ पुलिस की फोर्स भेजी गई निज़ाम के द्वारा और फाइनली ये पकड़े गए थे और इनको फिर मार दिया गया था जोधेघाट फॉरेस्ट में। और उसके बाद ये जो एक मोमेंट चला था वो एक तरह से सप्रेस्ड कर दिया गया था निज़ाम के द्वारा। अब यहाँ पर 1990 में एक तेलुगु फिल्म बनी थी Komaram Bheem, जिसको डायरेक्ट किया था अलानी श्रीधर ने और जिसमें एक्टर थे भोपाल रेड्डी। काफ़ी अच्छी मूवी है, काफ़ी अच्छे से इसमें जो Komaram Bheem है उनका एग्जैक्टली जो रोल था as a Indian national movement में वो दर्शाया गया है। और जैसे मैंने आपको बताया ये फैक्ट्स आपको यहाँ पर याद रखने हैं। और आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं। अच्छा, आपने बताना ज़रूर है जो शॉर्ट डॉक्यूमेंट मूवी है वो कहाँ पर शूट की गई है और RRR मूवी का जो सॉन्ग है जिसको अभी रिसेंटली ऑस्कर मिला है वो किसने कोरियोग्राफ किया था, जो मैंने आपसे दो क्वेश्चन पूछे थे। और आज का जो क्वेश्चन है इसका आंसर देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये इनकरेक्ट हो जाएगी। अभी हमने इतना अच्छे से दोनों जो freedomfighters हैं उनको डिस्कस किया तो कहीं पर भी कास्ट, गॉड, रिलीजन की बात नहीं हुई। तो होपफुली आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। जो फर्स्ट स्टेटमेंट है गलत हो जाएगी, सेकंड भी गलत हो जाएगी, सिमिलर सी स्टेटमेंट है। लेकिन यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो सही है, लेकिन हमने यहाँ पर क्या देखना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो अकॉर्डिंग टू जो हमारा क्वेश्चन है उसके कंटेक्स्ट में फर्स्ट टू स्टेटमेंट सही हो जाएंगी, मतलब हमारा जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। जो यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि जो मनियम रिबिलियन है उसी को हम रंपा रिबिलियन के नाम से भी जानते हैं, तो एक ही बात है, उसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना। तो आज जो हमने टॉपिक कवर किया है वो आपको समझ में आया होगा। इनकेस अगर आपका कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिएगा, और जो मैं आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछता हूँ उसका जवाब भी आपने कमेंट सेक्शन में देना है। तो चलिए नेक्स्ट सेशन में बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.